कहानी की शुरुआत में हमें पॉल नाम के एक लड़के को दिखाया जाता है, जिसका आज एक कंपनी में इंटरव्यू होने वाला था, लेकिन पता नहीं क्यों आज सुबह से ही उसके साथ उल्टी सीधी चीजें हो रही थी। कभी उसका कोई सामान खो जाता है तो कभी उसका जूता खराब हो जाता है। मानो ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई उसे इस इंटरव्यू को देने से रोक रहा हो। जिस कैफे में पॉल इंटरव्यू देने जाता है वहाँ काफी भीड़ होती है। वो कैफे की लाइन में जाकर लग जाता है, पर तभी मोंटी नाम का एक आदमी आकर पॉल से बात करने लगता है कि वो उसका प्रोफेसर है, वो पहले उसे पढ़ाता था, पर पॉल को उस आदमी के बारे में कुछ भी याद नहीं होता। उसे थोड़ा अजीब लगता है। वो आदमी पॉल से दोबारा मिलने के लिए कहता है और वहाँ से चला जाता है, लेकिन तब तक कैफे के आगे बहुत लंबी लाइन लग चुकी थी। पॉल जैसे ही दोबारा लाइन में जाकर लगता है, तभी एक डॉग उसके हाथ से उसका स्कार्फ छीन कर भाग जाता है। पॉल काफी दूर तक उसका पीछा करता है, लेकिन एक गली में जाकर वो डॉग गायब हो जाता है। तभी पॉल को वहाँ एक दुकान में जॉब इंटरव्यू की रिक्वायरमेंट दिखती है। पॉल उस दुकान के अंदर जाता है तो उसे वहाँ एक सोफी नाम की लड़की बैठी हुई मिलती है। पॉल उससे बात करने की कोशिश करता है पर वो उस पर ध्यान नहीं देती। तभी अंदर से डेनिस नाम का एक शख्स आता है जो पॉल का नाम लेकर उसे अंदर इंटरव्यू के लिए आने को कहता है, जो पॉल को थोड़ा अजीब लगता है क्योंकि वो तो पहली बार यहाँ आया था और उन्हें इसका नाम कैसे पता। पर इन बातों को इग्नोर करके पॉल अंदर चला जाता है, जहां अंदर कंपनी के सारे हेड मेंबर बैठे हुए होते हैं। कंपनी का ऑनर हम्फ्री वेल्स पॉल से पूछता है कि तुम इस कंपनी में इंटरव्यू देने क्यों आए हो, जिस पर पॉल बोलता है कि मैं यहाँ सिर्फ इत्तेफाक से आ गया। वो बताता है कि आज सुबह मैं लेट हो गया, जिसकी वजह से मेरी बस छूट गई और जहाँ मुझे इंटरव्यू देने जाना था वहाँ बहुत भीड़ भी थी। तभी एक डॉग मेरा स्कार्फ लेकर भाग गया, जिसका पीछा करते हुए मैं यहाँ आ गया। ये सब सुनकर कंपनी के ऑनर वेल्स हैरान हो जाते हैं। इस दौरान पॉल बार-बार वहाँ की एक दीवार को देख रहा होता है, जिस पर वेल्स उससे पूछता है कि तुम उधर क्या देख रहे हो। पॉल बोलता है कि उस दीवार पर जो क्रैक है उन पर लंदन का मैप बना हुआ है, जो कि थोड़ा अजीब है। ये सुनकर वहाँ बैठे सभी लोग शौक हो जाते हैं। फिर डेनिस पॉल को वहाँ से उठाकर बाहर ले जाते हैं और कहते हैं कि अब तुम अपने घर जा सकते हो। पॉल समझ गया था कि उसे ये जॉब नहीं मिलने वाली। फिर वो जैसे ही बाहर आता है वो डॉग उसे उसका स्कार्फ भी दे देता है। फिर जब वो अपने घर पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि उसका रूममेट रूम छोड़कर यहाँ से जा रहा है। ये जानकर पॉल परेशान हो जाता है क्योंकि अब रूम का सारा रेंट उसे ही पे करना होगा। वो ये सब बातें अपने रूममेट से कर ही रहा होता है कि तभी एक लेटर हवा में उड़ता हुआ पॉल के घर आता है, जिस पर लिखा था कि वेल्स ने उसे अपनी कंपनी में जॉब पर रख लिया है। उस लेटर को देखकर पॉल बहुत खुश होता है। अगली सुबह पॉल सूट बूट पहनकर उस कंपनी में पहुंच जाता है।
जहां रिसेप्शन पर एक लेडी रोजी बैठी हुई होती है। तभी वहां डेनिस आकर पॉल को उसका काम दिखाने ले जाते हैं, पर पॉल बहुत ज्यादा कंफ्यूज था क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये कंपनी करती क्या है। डेनिस उसे एक रूम में छोड़ जाता है जहां पहले से ही सोफी भी मौजूद होती है, यानी कि उन्होंने उसे भी वहां काम पर रख लिया था। पॉल के हाथ में कॉफी होती है जिससे देखकर सोफी उससे कहती है कि मुझे कॉफी और चॉकलेट बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए इसे फेंक दो। लेकिन अभी भी पॉल को ये नहीं पता चला था कि उसे असल में काम क्या करना है। जिसके बाद पॉल सोफी से इस कंपनी के बारे में पूछने लगता है कि हमें यहाँ क्या काम करना है, जिस पर सोफी उससे चुप होने को कहती है क्योंकि उसका मूड खराब था। तभी रोजी उन दोनों को काफी सारे मैप लाकर देती है और उनसे उन मैप्स में उन जगह को ढूंढने के लिए कहती है जहां बॉक्साइट होते हैं। सोफी और पॉल दोनों ही उन मैप्स में बॉक्साइट को ढूंढने लग जाते हैं, पर काफी ढूंढने के बाद भी उन्हें बॉक्साइट की कोई लोकेशन नहीं मिलती। अब लंच ब्रेक में कंपनी के हेड मेंबर कॉन्टलेस जूडी उन दोनों को अपने साथ एक जगह पर ले जाते हैं जहां वो सोफी को एक लड़की दिखाती है जो बुक पढ़ रही होती है। जूडी सोफी से कहती है कि तुम्हें दूर से ही खड़े होकर उस लड़की की बुक और उसके माइंड को पढ़ना है। जब उस लड़की की बुक का कैरेक्टर पानी में गिर जाए तो मुझे बता देना। जिस पर सोफी कहती है कि मैं इतनी दूर से उसकी बुक कैसे पढ़ूंगी। जूडी उसे कहती है कि तुम कर लोगी, और जूडी खुद उस लड़की के सामने जाकर एक बेंच पर बैठ जाती है। थोड़ी देर के बाद वहाँ मौजूद एक फाउंटेन के पास आकर एक लड़का बैठता है। अब काफी ध्यान लगाने के बाद सोफी उस लड़की का दिमाग और उसकी बुक को साफ-साफ पढ़ने लगती है और जैसे ही उस बुक का मेन कैरेक्टर पानी में गिरता है वो जूडी को बता देती है। तभी जूडी फाउंटेन के पास बैठे उस आदमी को पानी में गिरा देती है। तभी वो लड़की उस लड़के की हेल्प करने आती है और उन दोनों में दोस्ती हो जाती है। जिसके बाद जूडी उन दोनों को बताती है कि वो कोइंसिडेंट डिपार्टमेंट में काम करती है और उस लड़की के पेरेंट्स ने हमें काफी पैसे दिए थे ताकि हम उस लड़की को उस लड़के से मिलवा सके। हमारी कंपनी इसी तरह के काम करती है। जिसके साथ वो सोफी को बताती है कि तुम एक सीएर हो, तुम किसी का भी मैन पढ़ सकती हो, इसीलिए तुम्हें इस कंपनी में रखा है और तुम मेरे डिपार्टमेंट में काम करोगी। वो सोफी को अपने साथ लेकर वहाँ से चली जाती है। असल में ये कंपनी एक जादुई कंपनी होती है जिसमें इंसानों के साथ साथ गॉब्लिन्स, विच और जादूगर भी काम करते थे। अब पॉल वापस जाकर मैप्स में बॉक्साइट को ढूंढने लगता है। तभी उस कंपनी का ऑनर वेल्स वहां आकर उसे समझाता है कि तुम ऐसे कभी भी बॉक्साइट नहीं ढूंढ पाओगे, तुम्हें अपना हाथ सिर्फ मैप के ऊपर घुमाना है और तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा कि बॉक्साइट की लोकेशन कहाँ है। पॉल वैसा ही करता है। वो जैसे ही उस मैप के ऊपर अपना हाथ घुमाने लगता है तो उसे उन लोकेशन पर शौक लगने लगती है जिन लोकेशन पर बॉक्साइट होता है। वेल्स उसे अपने साथ अपने ऑफिस में ले जाता है जहां जाते जाते पॉल उससे पूछता है कि आप लोग इस कंपनी में काम क्या करते हो, जिस पर वेल्स उससे कहता है कि हम इंसानों के गट फीलिंग को बदलने का काम करते हैं, जैसे कि लोगों को प्यार में पढ़ाना, उनका डाइवोर्स करवाना, ग्रेविटी इंजन की खोज करना और हाँ, सौतन से छुटकारा भी दिलवाना। ऑफिस में जाकर वेल्स पॉल से कहते हैं कि तुम एक डिवेनेर हो, तुम अपनी आंख से किसी भी छुपी हुई चीज को ढूंढ सकते हो जिसे कोई और नहीं देख सकता। तुम्हारे पेरेंट्स को तुम्हारे ऊपर गर्व होगा। तभी डेनिस वहां आ जाता है और कहता है कि नहीं, पॉल के डैड तो इससे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते थे। जिस पर वेल्स बोलता है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारे पेरेंट्स हमें प्यार करते हैं या नहीं, मेरे डैड भी मुझसे नफरत करते थे। उन्होंने बचपन में ही मुझसे एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करवाया था जिसमें लिखा था कि अगर मैंने कभी भी उन्हें धोखा दिया तो मेरी सोल उनके पास कैद हो जाएगी, पर अब मेरे डैड यहाँ नहीं है और मैं फ्री हूँ। जिसके साथ वेल्स पॉल को एक Portable Door ढूंढने को कहता है जो बहुत कीमती है, उससे हम जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हैं। ये डोर ठीक वैसा ही था जैसा कि डोरेमोन के पास Anywhere Door होता है। वेल्स कहता है कि वो डोर इस बिल्डिंग में ही कहीं छुपा हुआ है, लेकिन मैं उसे नहीं ढूंढ सकता, उसे तुम ही ढूंढ सकते हो, इसीलिए तुम यहाँ हो और ध्यान रहे कि ये बात किसी को भी पता न चले। जिसके बाद पॉल उस Portable Door को बिल्डिंग में हर जगह ढूंढने लगता है। तभी कंपनी के हेड मेंबर वैन उसके पास आती है जिसके बाल हवा में उड़ रहे होते हैं। वो पॉल से कहती है कि तुम क्या ढूंढ रहे हो, क्या वेल्स ने तुम्हें कुछ ढूंढने को कहा है? पॉल उसे डोर के बारे में कुछ नहीं बताता और वहां से चला जाता है। उसी रात कंपनी का एक और मेंबर पॉल से पूछने आता है कि मिस्टर वेल्स ने तुम्हें क्या ढूंढने को कहा है। पॉल उसे भी नहीं बताता, जिस पर वो पॉल का पैर तोड़ देता है और उसके कान लंबे कर देता है, जिससे डर कर पॉल उसे बता देता है कि वेल्स ने उसे एक डोर ढूंढने को कहा है। और तभी पॉल का सपना खुल जाता है। दरअसल पॉल ये एक सपना देख रहा होता है, पर असल में ये कोई सपना नहीं था, पर पॉल को ऐसा लग रहा था कि ये एक सपना है। अगले दिन कंपनी में जाकर पॉल फिर से उस डोर को ढूंढने लगता है, जहां वो डोर को ढूंढते ढूंढते एक बेसमेंट में चला जाता है। इससे पहले कि वो उस बेसमेंट में कुछ ढूंढ पाता, तभी डेनिस वहां आ जाता है और पॉल से कहता है कि तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए, यहाँ से फौरन चले जाओ और दोबारा कभी मत आना। वहीं दूसरी ओर सोफी भी जूड के साथ कोइंसिडेंट डिपार्टमेंट में काम कर रही होती है। वो लोगों को इत्तेफाक से एक दूसरे से मिलवाने का काम कर रही होती है, लेकिन उसे अपने अंदर कुछ ठीक नहीं लग रहा होता। उसे लगता है कि जैसे कोई और ही उसके मन को चला रहा हो, इसीलिए वो डेनिस से इस जॉब को छोड़ने के बारे में बहस करने लगती है। पर डेनिस उससे कहता है कि तुम ऐसा नहीं कर सकती, तुमने एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किया था। तभी वहाँ पॉल आ जाता है जो सोफी को अपने साथ नीचे ले जाता है। सोफी नीचे रखे चॉकलेट को खाने लगती है, जिस पर पॉल उसे कहता है कि तुम्हें तो ये बिल्कुल भी पसंद नहीं थे। सोफी उससे कहती है कि कल तक पसंद नहीं थे, लेकिन पता नहीं क्यों आज अच्छी लग रही है।
सोफी चॉकलेट खा ही रही होती है, पर तभी अचानक से उसे वो बुरी लगने लगती है, जिसके बाद पॉल उसे अपने साथ एक बार में ड्रिंक के लिए ले जाता है, जहां सोफी उससे कहती है कि पता नहीं मेरे साथ क्या हो रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि कल तक तो मुझे कॉफी और चॉकलेट बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। जिस पर पॉल उससे कहता है कि कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसा हो जाता है। जिस पर सोफी उससे कहती है कि तुम वेल्स के साथ काम कर रहे हो, उससे थोड़ा संभल कर रहना। सोफी उससे कहती है कि मेरी सीनियर झूठ बता रही थी कि वेल्स ने काफी समय पहले अपने डैड जॉन वेल्स को कहीं गायब कर दिया था और अभी तक उनके गायब होने का किसी को भी पता नहीं चला कि वो है कहाँ। शायद वेल्स और डेनिस मिलकर कंपनी में कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। अगले दिन पॉल डोर को ढूंढते ढूंढते फिर से बेसमेंट में चला जाता है, जहां जाने के लिए डेनिस ने उसे मना किया था। तभी उसकी नजर सामने की दीवार पर पड़ती है। वो अपनी शक्तियों से समझ जाता है कि ये कोई दीवार नहीं, सिर्फ एक भ्रम है। वो उस दीवार के अंदर चला जाता है। उस दीवार के अंदर किसी जादूगर का कमरा होता है। पॉल को वहाँ कई अजीबो-गरीब चीज दिखाई देती है। वहाँ अजीब अजीब से क्रिएचर होते हैं। पॉल को वहाँ जमीन पर पड़ा हुआ एक स्टेपलर भी दिखाई देता है, लेकिन जब वो अपनी शक्तियों से उस स्टेपलर को देखता है तो उसे पता चलता है कि वो कोई स्टेपलर नहीं, असल में एक गॉब्लिन है। पॉल वहाँ अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके उस पोर्टेबल डोर को भी ढूंढ लेता है, जिसे वेल्स ने उसे ढूंढने के लिए कहा था। पॉल उस डोर को खोलकर गलती से कंपनी के अंदर पहुंच जाता है और तभी वो डोर भी एक टॉवेल में बदल जाता है। कंपनी के अंदर एक रूम में मीटिंग चल रही होती है, जहां चुपके से पॉल उनकी बातें सुनने लगता है और उसे पता चलता है कि कंपनी का ऑनर वेल्स कंपनी के लोगों पर एक एक्सपेरिमेंट कर रहा है। वो उनको अपने हिसाब से मैनिपुलेट करके उनकी सोच, उनकी पसंद, उनकी नफरत, इन सब चीजों को बदलने की कोशिश कर रहा है, ताकि अगर उसका ये एक्सपेरिमेंट कामयाब हो जाए तो वो सभी लोगों को अपने हिसाब से चला सके। इस एक्सपेरिमेंट में वेल्स का पहला शिकार सोफी ही होती है। उसने उससे एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करवाया था, जिसकी वजह से वो सोफी के माइंड को कंट्रोल कर पा रहे थे और यही कारण था कि सोफी को अपने अंदर अजीब से चेंज दिखाई दे रहे थे। ये सब बातें जानकर पॉल वहाँ से भागने की कोशिश करता है, पर उससे वो दरवाजा दोबारा नहीं खुलता। तभी वो टॉवेल के ऊपर लिखे इंस्ट्रक्शन को पढ़ता है, जिसमें लिखा था कि डोर को ओपन करने के लिए तुम्हें तीन बार नॉक नॉक बोलना होगा और उस जगह का नाम लेना होगा जहां तुम जाना चाहते हो। पॉल बिल्कुल ऐसा ही करता है। वो तीन बार नॉक नॉक बोलता है और सुपरमार्केट का नाम लेता है। तभी वो डोर खुल जाता है, पर पॉल गलती से सुपरमार्केट के फ्रिज में पहुंच जाता है। इसीलिए वो जल्दी से वहां से निकलकर सोफी के पास पहुंचता है और उसे सारी बात बता देता है कि वेल्स तुम्हें मैनिपुलेट कर रहा है, जिसके साथ वो उसे डोर के बारे में भी बताता है। डोर को देखकर सोफी बहुत खुश हो जाती है और सारी बात भूलकर पॉल से कहती है कि इसकी मदद से हम दुनिया के किसी भी कोने में जा सकते हैं, क्यों ना कुछ दिन के लिए इन सब बातों को भूलकर दुनिया घूमने चलते हैं। पॉल उसकी बात मान जाता है और फिर वो दोनों एक साथ मिलकर pyramid, snow mountain, northern lights, beach और ना जाने कितनी जगह घूमते हैं, जहां एक बीच पर सनसेट देखते हुए वो दोनों काफी करीब आ जाते हैं। पॉल सोफी से पूछता है कि तुमने किस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किया था, क्योंकि मैंने तो कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया। सोफी उसे बताती है कि उसने उस कंपनी में फास्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम के कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किया था और शायद उसी कंपनी की वजह से मेरे साथ उल्टी सीधी चीजें हो रही होगी। जिस पर पॉल कहता है कि इस कंपनी से बाहर निकलने के लिए हमें तुम्हारा वो कॉन्ट्रैक्ट ढूंढना होगा। जिसके बाद पॉल और सोफी कॉन्ट्रैक्ट को ढूंढने के लिए डोर का यूज करके कंपनी के अंदर जाते हैं, जहां उन दोनों को कंपनी में काम करने वाले एक आदमी का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, जिससे पॉल और सोफी को ये पता चलता है कि वेल्स यहाँ के लोगों की सोल चुरा रहा है और किसी भी इंसान की सोल को अपने पास कैद करने के लिए आपको उस इंसान के कॉन्ट्रैक्ट को बैंक ऑफ डेड में जमा करना होता है। जिसके साथ उन्हें ये भी पता चलता है कि सोफी ने जिस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किया था वो कोई फास्ट ट्रेनिंग का कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, बल्कि वो तो उसकी सोल का कॉन्ट्रैक्ट था जिसे वेल्स ने बैंक ऑफ डेड में जमा कर दिया था। वो दोनों उस कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ ही रहे होते हैं कि तभी वहां पर बहुत सारे गॉब्लिन्स आ जाते हैं, जिससे बचने के लिए वो दोनों वहां से भाग जाते हैं। तभी उन्हें वहां पर डेनिस दिखाई देता है। वो उन गॉब्लिन के बारे में उसे बताने लगता है, पर उन्हें पता चलता है कि डेनिस भी एक गॉब्लिन ही है। तभी वहां पर वेल्स भी आ जाता है। वेल्स और डेनिस की किसी बात पर बहस होने लगती है। उनकी इस बहस का फायदा उठाकर पॉल और सोफिया Portable Door का यूज करके वहां से भाग जाते हैं, पर गलती से उनसे डोर ओपन ही रह जाता है, जिसकी वजह से वेल्स उस डोर की लोकेशन बदल देता है और उन्हें निदर नाम के एक जगह पर भेज देता है, जो एक किस्म का जेल होता है। वहां पर पॉल और सोफिया को एक आदमी मिलता है जो कोई और नहीं बल्कि वेल्स के डैड जॉन वेल्स होते हैं। वो उन दोनों को बताते हैं कि जब मुझे मेरे बेटे की शैतानी इरादों का पता चला कि कैसे वो लोगों की सोल चुरा रहा है, तो उसने मुझे यहाँ कैद कर दिया और मुझे आज तक यहाँ से बाहर जाने का रास्ता नहीं मिला। जिस पर पॉल जोन यानी वेल्स के डैड से कहता है कि आपके पास तो वेल्स की सोल का कॉन्ट्रैक्ट है, तो आपने उसे अपने कंट्रोल में क्यों नहीं किया? जिस पर जोन उससे कहता है कि इससे पहले मैं उस कॉन्ट्रैक्ट को बैंक ऑफ डेड में जमा कर पाता, उसने मुझे कैद कर दिया। लेकिन अगर अभी भी हम यहाँ से निकलकर वेल्स की सोल का कॉन्ट्रैक्ट बैंक ऑफ डेड में जमा कर दे तो हम अभी भी जीत सकते हैं। ये सुनते ही पॉल अपनी शक्तियों की मदद से निदर से बाहर जाने का दरवाजा ढूंढने लगता है और काफी मेहनत करने के बाद उसे आखिरकार बाहर जाने का दरवाजा मिल ही जाता है, जिसकी मदद से वो सीधे वेल्स की कंपनी में पहुंचते हैं, जहां जोन पॉल और सोफी से वेल्स का कॉन्ट्रैक्ट बैंक ऑफ डेड में ले जाने को कहता है। वो रोजी से भी अपने पति को लाने के लिए कहता है और खुद अपने बेटे वेल्स से लड़ने चला जाता है। वेल्स अपने डैड को देखकर चौंक जाता है, जिसके बाद उन दोनों के बीच काफी डेंजर लड़ाई होती है। वो दोनों एक दूसरे के ऊपर अपने सुपर पावर से हमला करने लगते हैं।
वहीं दूसरी तरफ पॉल और सोफी को बैंक ऑफ डेड में जाने से रोकने के लिए गॉब्लिन उन पर हमला कर देते हैं, लेकिन तभी रोजी अपने स्टेपलर को वहां लेकर आती है और उसे जोन के ओर फेंकती है। जोन उस स्टेपलर में कैद गॉब्लिन को आजाद कर देता है। वो गॉब्लिन उन सभी का लीडर होता है। वो उन सभी को पीछे हटने को बोलता है। असल में वो गॉब्लिन कोई और नहीं बल्कि रोजी का पति था, जिसे वेल्स ने एक स्टेपलर में कैद कर दिया था। रोजी भी एक गॉब्लिन ही होती है। इतने में ही वेल्स अपने डैड जोन को अपनी शक्तियों से पकड़ लेता है। अब कंपनी के बाकी सभी मेंबर भी वहां आ जाते हैं। वो वेल्स को समझाने की कोशिश करते हैं, पर वो किसी की नहीं सुनता। वो पॉल से अपनी सोल का कॉन्ट्रैक्ट वापस देने को कहता है, वरना वो सोफी को जान से मार देगा। पॉल सोफी की जान बचाने के लिए उसे वो कॉन्ट्रैक्ट देने के लिए मान जाता है, पर तभी सोफी अपनी शक्तियों से पॉल से बात करती है और कहती है कि पॉल, निदर से बाहर आने का कोई दरवाजा नहीं था, लेकिन तुमने वहां से बाहर आने का दरवाजा ढूंढा नहीं था, तुमने उसे बनाया था। तुम Portable Door बना सकते हो, तुम्हें अपने शक्तियों पर विश्वास करना होगा। सोफी की बात सुनकर पॉल अपनी शक्तियों से डोर को बनाने की कोशिश करता है और देखते ही देखते वो काफी सारे डोर बना देता है, जिसमें से एक डोर बैंक ऑफ डेड का होता है। वो उस डोर को अपने पास बुलाता है और उसमें कूदकर बैंक ऑफ डेड में पहुंच जाता है, जहां पर एक रिसेप्शनिस्ट खड़ी होती है। वो उसे वेल्स की सोल का कॉन्ट्रैक्ट दे देता है। पॉल के ऐसा करते ही उधर वेल्स की सारी शक्तियां चली जाती है और उसके डैड जोन उसे उसी जगह नेदर में कैद कर देते हैं जहां उसने उन्हें कैद किया था। तभी पॉल भी एक डोर बनाकर उसकी मदद से वहां आ जाता है, जिसे देखकर सोफी उसे गले लगा लेती है। पॉल सोफी को उसकी सोल का कॉन्ट्रैक्ट वापस करता है, जिसे वो वेल्स के कॉन्ट्रैक्ट के बदले बैंक ऑफ डेड से वापस ले आया था। जिसके बाद वेल्स के डैड वापस अपनी कंपनी के ऑनर बन जाते हैं। वो पॉल और सोफी को अपनी कंपनी में ऊंचे पोस्ट पर रख लेते हैं। मूवी के एंड में पॉल सोफी से पूछता है कि क्या तुम अभी भी मुझे पसंद करती हो, जिस पर सोफी उसे हाँ बोल देती है। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, The Portable Door की स्टोरी आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताना। वैसे दोस्तों, मैंने एक ऐसे मूवी की स्टोरी को एक्सप्लेन किया था, अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे जरूर से देख लेना। सो वेल गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.